सलूम्बर विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है। यहाँ पर तेरह तारीख को मतदान होगा, मुख्यमंत्री को भी आना है। हमारे साथ भाजपा के नेता मौजूद हैं, प्रदेश उपाध्यक्ष हैं नाहर सिंह जोधा, इनके साथ कुछ और भी लोग हैं, समझेंगे यहाँ पर क्या माहौल दिख रहा है आपको। कहा जा रहा है कि यहाँ पर लड़ाई जो है त्रिकोणी हो रही है, कांग्रेस ने भी प्रत्याशी उतारा है, बाप भी ने भी प्रत्याशी उतारा है और भाजपा खुद अपनी सीट को बचाने के लिए मेहनत कर रही है।
मैं समझता हूँ कि ये भारतीय जनता पार्टी की परंपरागत सीट रही है। जीतेंगे तो हम निश्चित रूप से, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जहाँ पर आप जहाँ तक बात कर रहे हो कि ट्रायंगल की बात है, मैं समझता हूँ कि दूसरे और तीसरे नंबर के लिए कांग्रेस और बाप में लड़ाई हो रही है। पहले नंबर की हमें कोई चिंता नहीं है और कोई डाउट नहीं है।
क्या वजह मानते हैं इसके पीछे? आपको कैसे लग रहा है कि आप प्रथम पे हैं या चुनाव जीतेंगे, क्या वजह मानते हैं इसके पीछे?
मैंने देखा यहाँ अमृतलाल जी मीणा के प्रति जो लोगों की भावनाएँ हैं, उनके देहांत के कारण से आम जन के मन में दर्द है कि हमारे बहुत सारे अधूरे काम, जो काम होने थे वो अधूरे रह गए हैं। और शांता देवी जी ने तय किया है कि मैं मेरे पति की जो अधूरे कार्य हैं उसको पूरा तन मन से पूरा करूँगी। और जहाँ तक भजनलाल जी की सरकार की बात है, भजनलाल जी सरकार भी जिस प्रकार का काम कर रही है देश में और प्रदेश में डबल इंजन की सरकार है, उसका निश्चित रूप से जनता को ऐसा लगता है कि डबल इंजन की सरकार के कारण ही हमारी विकास संभव है।
क्योंकि आप संगठन में हैं और यहाँ कह रहे हैं लोग कि संगठन ही आपकी पार्टी की बड़ी ताकत मानी जाती है चुनाव के, खास करके चुनाव के दौर में, तो आपको लग रहा है संगठन आपका पूरा उस तरह से काम कर पा रहा है जितना करना चाहिए?
मैं समझता हूँ कि उदयपुर देहात का संगठन आज की तारीख में सलूम्बर विधानसभा में बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है। हमारे शक्ति केंद्र और बूथ की जो ताकत है वही हमारी असली ताकत है। और दो सौ निन्यानवे बूथ हैं, दो सौ निन्यानवे के दो सौ निन्यानवे बूथ पर हमारी बहुत अच्छी टीम है, वही हमारी ताकत है।
शांता मीणा जी का कहना है कि इस बार वोट ज़्यादा मिलेगा, उनके साथ लोग ज़्यादा जुड़ रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है, चीज़ें दिख रही हैं आपको?
निश्चित रूप से एक तरफा माहौल लग रहा है हमें तो, कहीं कोई कांग्रेस या किसी और पार्टी का कोई न तो जनता कह रही है और न ही हमारे कार्यकर्ता में किसी प्रकार की कोई संकोच है।
अब एक आखिरी सवाल करूंगा कि मुख्यमंत्री जी का दौरा है, आएंगे, बातें होंगी, आप लोगों को क्या लग रहा है, यहाँ के लोग क्या कह रहे हैं आपसे कि ये बात कहना जरूरी है, उनसे ये बात कहिएगा, ये डिमांड रखिएगा, कुछ ऐसी हो रही बातें यहाँ?
देखो, डिमांड तो जहाँ पर सरकार का मुखिया आता है, लोगों की बहुत सारी समस्या होती है, बहुत सारे मुद्दे ऐसे होते हैं जो अपेक्षा रखते हैं कि मुख्यमंत्री जी आएंगे तो हमारी समस्या का समाधान होगा। एक तो निश्चित रूप से जो महाराणा प्रताप से जुड़ा हुआ ये जो प्रताप सर्किट जो है उसके लिए भजनलाल जी की सरकार ने 100 करोड़ का जो बजट रखा है और उसमें चावंड भी एक मुख्य पार्ट है। महाराणा प्रताप का यहाँ पर समाधि स्थल बने हुए हैं, उनका देहांत यहीं पर हुआ था। इसलिए इसका विकास और पर्यटन की दृष्टि से मैं समझ रहा हूँ कि भजनलाल जी की सरकार के कारण से जो चावंड का विकास होगा और चावंड आने वाले समय में निश्चित रूप से पूरे देश के पर्यटन के नाम पर जो पर्यटन का नक्शा है उस पर बहुत बड़ा नाम होगा चावंड का भी।
चावंड का भी नाम होगा। यहाँ पर उपचुनाव है और BJP ने पूरी ताकत झोंक दी है। प्रदेश अध्यक्ष आए हुए थे, उपाध्यक्ष यहाँ के प्रभारी हैं, तमाम नेता यहाँ पर काम कर रहे हैं, विधायकों को लगाया गया है। BJP को इस सीट को इसलिए बचाना जरूरी क्योंकि इनकी पंद्रह साल से सीट यही रही है, यहाँ पर चुनाव BJP जीती रही है। इनकी जो प्रत्याशी हैं वो भी फील्ड में मुझे मिली, काम करते हुए दिखाई दे रही हैं। और रिजल्ट क्या होगा इसके कह पाना मुश्किल है क्योंकि चुनाव धीरे धीरे चढ़ रहा है और आने वाले दिनों में चुनाव और भी रेस से आगे बढ़ेगा। ABPLIVE के लिए संतोष कुमार पांडे, सलूम्बर।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.